क्या आप भी कंप्लेन करते हैं कि मुझे English नहीं आती? या हम जब स्कूल जाते थे तो उस टाइम English को इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता था, या जो हमारे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन थे वो उर्दू थी, तो इसी वजह से हम English को ठीक तरीके से नहीं सीख पाए। अब ये बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि डेली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे आप दो तीन वीडियो से English प्रॉपर तरीके से सीख सकते हैं और अपने डेली यूजेस में उन प्रैक्टिस करके आप ठीक तरीके से English का जो बोलचाल है वो सीख सकते हैं। इससे आगे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, फील्ड रिलेटेड, जिसे हम English for specific purpose कहते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, my name is Sadeeq Akbar and I'm TEFL and TESOL certified trainer and career counselor, and you are watching my YouTube channel English with Sadeeq. Today once again we are going to discuss a very important topic जो है daily use sentences, कि हम काम तो करते, हम activities तो करते, लेकिन छोटे-छोटे अल्फाज से या छोटे-छोटे sentences से हम English को सीखना किस तरह शुरू करेंगे। सो, आज इस लेसन में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप डेली बेसिस पे English किस तरह सीख सकते हैं, किस तरह अपने activities को English में आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। So the topic is daily use sentences, कि आप daily use sentences किस तरह English में बोलेंगे। सो द फर्स्ट एक्टिविटी जो आप करते हो that is wake up. आप जागते हो, ओके, नींद से जागने को हम वेक अप कहते हैं, एंड इसके साथ आप आई लगाते हो, सो ये पूरा सेंटेंस बन जाता है आई वेक अप, और टाइम भी साथ लगा सकते हैं, at I wake up at seven o'clock, I wake up at six o'clock, I wake up at five o'clock. जो भी आपका टाइम टेबल है उसी के मुताबिक आप एट के बाद टाइम लगा सकते हैं। सो, जागने को वेक अप कहते हैं। वो, वो जब आप जागते हो तो इसके बाद आप क्या करते हो, ब्रश टीथ। आप क्या करते हो, दांत ब्रश करते हो, ठीक है। So I brush my teeth, I brush my teeth, आप टाइम भी लगा सकते हैं। सो ब्रश टीथ, दांत साफ करने को या दांत की दांतों के सफाई को ब्रश टीथ कहते हैं। एंड देन नेक्स्ट आप एक्टिविटी क्या करते हो, टेक शावर। आप नहाते हो, so I take shower, I take shower, मैं नहाता हूँ, I take shower. After that what do you do, comb hair, बालों में कंघी मारना, इसको हम कहते हैं कूम हेयर। कॉम्ब नहीं बताएंगे, कूम हेयर बताएंगे। I comb my hair, okay. Then I make breakfast. आप अगर ब्रेकफास्ट खुद बनाते हो या जो भी एक्टिविटीज़ में आपका नाश्ता बनाते हो या कोई आपके लिए बनाता है, या फीमेल जो है वो आप daily Activities में अपने English इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो वो, वो कह सकती है आई मेक ब्रेकफास्ट, मैं नाश्ता बनाता हूँ या बनाती हूँ। Okay, that depends on you कि आप बनाते हो या आप कहते हो किसी को कि मेक ब्रेकफास्ट फॉर मी, मेरे लिए नाश्ता बनाओ। Okay, the next activity is make tea. आप चाय बनाते हो, चाय बनाने के लिए आप कहते हो make tea, I make tea.
Okay, the next uh, which is do dishes. आप नॉर्मली कह भी सकते हो कि क्लीन द डिशेस, लेकिन द प्रॉपर वर्ड जो है वो डू डिशेस को कहते हैं, बर्तन साफ करना। ओके, बर्तन की सफाई को हम डू डिशेस कहते हैं। देन पोछा मारने को हम मॉप द फ्लोर कहते हैं, मॉप फ्लोर करना। एंड देन अगर आप झाड़ू मारते हो sweep the floor. Okay, sweep the floor and mop the floor. And then we have do laundry. Laundry कपड़े धोना। कपड़े धोने को हम इसके साथ डू लगाते हैं, जिस तरह के डू द डिशेस बर्तन साफ करना, एंड डू लॉन्ड्री कपड़े धोना। Okay, and prepare lunch. Then आप क्या करते हो कि आप लंच बनाते हो, इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो, so prepare lunch. Next is get dressed, ख़ुद को तैयार करना, uh, काम पे जाना, uh, वैसे ही घर में बैठना, कपड़े वगैरह चेंज करने, इसको हम कहते हो तैयार हो जाने के लिए हम गेट ड्रेस्ड कहते हैं, get dressed. Okay, then help someone in chores, किसी के साथ हेल्प करना, घर के कामकाज में किसी के साथ हेल्प करना, so that is help someone in. Rake floor, rake floor is another activity. जब आपने देखा होगा कि पत्ते गिर जाते हैं गार्डन में या किसी ग्रीन ग्रास पे, तो उसे हटाना, उसे उन सूखे पत्तों को साफ करने को हम कहते हैं rake the floor, rake the garden. Okay, तो इसका मतलब है कि आप सूखे पत्ते हटाते हो, वहाँ से साफ करते हो। एंड देन डस्ट रूम, कमरे को साफ करना, डस्ट से साफ करना, dust the room. Okay, dust the room. And next is arrange seats. अगर कोई सीट्स वगैरह है, सोफे वगैरह है, तो वो आप अरेंज करते हो, इधर उधर करके ठीक तरीके से आप अरेंज करते हो, arrange the seats. Okay, and press clothes, कपड़े इस्त्री करना, for that we say press clothes, कपड़े इस्त्री करना। Then we have feed animals, जानवरों को खाना खिलाना, पानी देना, खाना खिलाना, for that we use feed animals, feed children, feed birds, feed animals. Water plants, पौधों को पानी देना, for that we for that activity we say water plants. And then make a phone call, किसी को फ़ोन कॉल मिलाना। You can also say dial uh, someone's number, but the proper word is make a phone call. Okay, then send a text message, text message किसी को भेजना। Okay, and the last one is hang out with friends, अपने फ्रेंड्स के साथ क्या करना, गपशप लगाना, उनके साथ बातचीत करना, उनके साथ टाइम स्पेंड करना। For that activity we say hang out with friends. Okay, so all these are the activities कि आप डेली बेसिस पे इंग्लिश को छोटे छोटे सेंटेंस से किस तरह सीख सकते हो और हाँ एडवांस लेवल पे जाके आप इसको ठीक तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं। So for more interesting videos keep watching English with Sadeeq. Thank you for watching.